आज हम चर्चा करेंगे सार लेखन पर। शिक्षार्थियों, किसी सामग्री का सार लिखना एक उपयोगी कला है, जिसका हमारे जीवन में बहुत महत्व है। सार लेखन में किसी विस्तृत विषय वस्तु या अंश के मूल भावों को कम से कम शब्दों और वाक्यों में लिखा जाता है। सार लेखन की आवश्यकता कार्यालय, वाणिज्य, पत्रकारिता, शिक्षा आदि बहुत से क्षेत्रों में पड़ती है। तो सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि इस कार्यक्रम में की जाने वाली चर्चा के उद्देश्य क्या हैं। हमारे उद्देश्य हैं कि हम सार संक्षेपण का अर्थ जानेंगे, सार लेखन के उपयोग का उल्लेख कर सकेंगे, सार लेखन के प्रमुख चरणों की सूची बनाएँगे, मूल भाव अर्थात केंद्रीय भाव की पहचान करेंगे, दिए गए अनुच्छेद का सार लिखेंगे, मूल भाव के आधार पर सार के शीर्षक की पहचान करेंगे, कार्यालयी कामकाज में सार लेखन का आवश्यकता अनुसार उपयोग कर सकेंगे और कार्यालयी पत्रों, टिप्पणियों और रिपोर्टों का सार लेखन कर सकेंगे। शिक्षार्थियों, क्या आपने कभी ताज़ा मक्खन खाया है? क्या आप जानते हैं कि मक्खन कैसे निकाला जाता है? दही को रई से बिलोने पर उसका तत्व भाग ऊपर आ जाता है। यह तत्व ही मक्खन कहलाता है। यह मक्खन ही दही का सार होता है। जिस तरह जमी हुई दही को मथ कर मक्खन निकाला जाता है, उसी प्रकार चिंतन की प्रक्रिया से मथ कर किसी भी सामग्री में से सार निकाला जाता है। भाषा के संदर्भ में भी सार यही है। अपनी बात को प्रभावी और रोचक बनाने और उसे पाठकों की समझ में आ सकने योग्य बनाने के लिए लेखक अपनी बात को दोहराता है, मुहावरे लोकोक्तियों का प्रयोग करता है, किसी कथा प्रसंग से उसे प्रमाणित करता है, विद्वानों की उक्तियों को उद्धृत करके उसे ठोस बनाता है, अलंकार युक्त शब्दावली का प्रयोग करता है और कथ्य को विस्तार देता है। ठीक इसी प्रकार किसी पाठ की सामग्री में से सार और निस्सार बात में अंतर किया जा सकता है। जो बातें महत्व की होती हैं उन्हें हम स्वीकार कर लेते हैं और शेष को छोड़ देते हैं। जैसे दही से मक्खन निकलता है, उसी प्रकार हमारा मस्तिष्क पूरी सामग्री या बातचीत में से उसका सार निकाल लेता है। शिक्षार्थियों, ये तो हम जानते ही हैं कि आज का जीवन बहुत भाग दौड़ वाला है। लोगों के पास समय की बहुत कमी है। ज़माना इतनी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है कि यदि व्यक्ति उसके साथ कदम से कदम मिलाकर न चले तो वह बहुत पिछड़ जाएगा। यही कारण है कि व्यक्ति कम से कम समय में अधिक से अधिक बातें जान लेना चाहता है।
कार्यालय में भी ऐसा ही है। कार्यालय में अधिकारियों के पास इतना समय नहीं होता कि वे फाइलों और पत्रों को पूरी तरह से पढ़ें। वे कम से कम समय में अधिक से अधिक फाइलों और पत्रों को निपटाना चाहते हैं। विशेष रूप से वे अधिकारी जिन्होंने हाल ही में कार्यभार संभाला है। उस अधिकारी के पास इतना समय नहीं होता कि वह सभी फाइलें विस्तार से पढ़े, अतः वह संबंधित फाइल की सामग्री का सार प्रस्तुत करने का आदेश देता है। इस तरह की परिस्थितियों में सार बहुत मददगार सिद्ध होता है। सार को पढ़कर अधिकारी जल्द ही ढेर सारी फाइलें निपटा लेता है। सार को पढ़कर व्यक्ति अपनी रुचि का समाचार, लेख या कहानी चुन लेता है। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि सार किसे कहते हैं। कुल मिलाकर सार पूरी सामग्री के आधार पर तैयार किया गया वह मसौदा है जो संक्षिप्त होते हुए भी सामग्री की सभी मुख्य बातों को अपने में समेटे होता है, जिसके आधार पर पूरी सामग्री को समझा जा सकता है। शिक्षार्थियों, यहाँ आपके मन में प्रश्न उठ सकता है कि जब सार लेखन का इतना महत्व है तो फिर मूल सामग्री की क्या आवश्यकता है? सब लोग सार ही क्यों नहीं लिखते? अपनी बातें विस्तार से क्यों लिखते हैं? आपका ऐसा सोचना सही है, परंतु मूल सामग्री का अपना अलग महत्व होता है जिसे किसी भी प्रकार से छोड़ा नहीं जा सकता। यह सही है कि कथ्य की जो संवेदनशीलता है, भाषा का जो चमत्कार है, अनुभव की जो ऊष्मा है, वह सार में नहीं आ पाती। सार से काम तो चल जाता है, किंतु रचनात्मकता का उसमें अभाव रहता है। अतः कथ्य को पूरी तरह जानने और समझने के लिए, भाषा के चमत्कार का आनंद लेने के लिए और सामग्री की रचनात्मकता से खुश होने के लिए या विभोर होने के लिए मूल सामग्री का अध्ययन किया जाता है। आप जानते हैं कि कार्यालयों के हर अनुभाग में काम की मात्रा के अनुसार सहायक और लिपिक होते हैं, लेकिन काम को निपटाने की जिम्मेदारी प्रभारी अधिकारी की होती है। उसके पास इतना समय नहीं होता कि वह हर मामले से संबंधित पूर्व पत्रों और टिप्पणियों को पढ़ सके, इसलिए उनके सामने इनका सारांश ऐसे प्रस्तुत किया जाता है कि वे आसानी से सारे मामले को समझ सकें। कभी-कभी मामला उच्च अधिकारियों के सामने रखना पड़ता है। उनके सामने केवल मामले का सार प्रस्तुत किया जाता है, क्योंकि उन्हें प्रतिदिन बहुत सारे मामले निपटाने पड़ते हैं। उनके लिए हर मामले को ज़बानी याद रखना मुमकिन नहीं होता।
कार्यालय में कई मामले बहुत समय तक चलते रहते हैं। इस दौरान यदि संबंधित सहायक छुट्टी पर चला जाए तो फाइलें दूसरे सहायक को देखनी पड़ती हैं। उसे संबंधित पत्रों और टिप्पणियों के सार से मामले को समझने में सहायता मिलती है। सहायकों का एक अनुभाग से दूसरे अनुभाग में स्थानांतरण भी होता रहता है। नए आए सहायक को सार के द्वारा मामलों को समझने में बहुत सुविधा मिलती है। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि कार्यालयों के काम में सार लेखन कितना महत्वपूर्ण और आवश्यक है। अब हम बात करते हैं सार लेखन की प्रक्रिया के चरणों के बारे में। आइए अब हम देखें कि अच्छा सार लिखने की प्रक्रिया क्या है और इसके लिए हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना है। सार लेखन की प्रक्रिया के चरण हैं: मूल सामग्री का बोध, मूल भाव की पहचान, संबंधित भावों की पहचान, मूल भाव को स्पष्ट करने वाली व्याख्या, उदाहरण और दोहराव की पहचान, मूल भाव को प्रभावी बनाने वाले तत्वों अर्थात कथाओं, अलंकारों, प्रसिद्ध कथनों और रचनात्मक तथा व्यास शैली की पहचान, मूल भाव को स्पष्ट करने के लिए विस्तार देने वाले वाक्यों को हटाते हुए सार लेखन। सार लेखन की दो विधियाँ हैं। पहली विधि है त्याग विधि और दूसरी विधि है परिवर्तन विधि। त्याग विधि में शब्दों को छोड़ना होता है, अर्थात जो शब्द हमारे काम के नहीं हैं और जिन्हें हटा देने पर भी अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं आता, उसे हम त्याग विधि कहते हैं। इस विधि में लेखक का परिचय, उनका पता आदि नहीं लिखा जाता। किसी बात को यदि उदाहरण आदि देकर समझाया गया है तो उन्हें छोड़ दिया जाता है। इसमें केवल मूल संदेश ही लिया जाता है। इस विधि का प्रयोग करते हुए लोकोक्ति, अलंकार आदि का प्रयोग भी त्याग दिया जाता है। वाक्यों को संकुचित करके लिखा जाता है। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द से काम चलाया जाता है। भाषा में चुस्ती और कसाव अपेक्षित है, जिससे सार सरल, स्वाभाविक, सुंदर और प्रभावी लगे। इन बातों का कार्यालय में पत्रों, टिप्पणियों, रिपोर्टों आदि को संक्षेप में लिखते समय भी ध्यान रखना आवश्यक होता है।
दूसरी विधि है परिवर्तन विधि। इस विधि में मूल अवतरण की भाषा को ज्यों का त्यों न उतारकर कुछ परिवर्तन करना अपेक्षित है। जैसे संधि और समास का प्रयोग करके शब्दों को कम किया जा सकता है। उदाहरण के लिए, पीला वस्त्र पहनने वाले कृष्ण भगवान के लिए हम केवल पीताम्बर शब्द का प्रयोग कर सकते हैं या फिर राजा का पुत्र के लिए मात्र राजपुत्र कह सकते हैं। इसी प्रकार कई शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग करके वाक्यों को छोटा किया जा सकता है। जैसे जो ईश्वर को न मानता हो, उसे नास्तिक शब्द कहकर काम चलाया जा सकता है, या फिर जिस पर मुकदमा चल रहा हो, वह अभियुक्त कहलाता है। अच्छे आचरण वाला सदाचारी और जो पढ़ा जा सके वह पठनीय आदि का प्रयोग करके हम परिवर्तन विधि के माध्यम से सार लिखते हैं। शिक्षार्थियों, सार लिखते समय हम प्रमुख बिंदुओं या शब्दों को रेखांकित कर लेते हैं और प्रमुख बिंदुओं को समेटते हुए संपूर्ण सामग्री को अपनी भाषा में लगभग एक तिहाई शब्दों में लिखते हैं। परंतु सार लिखने का एक तरीका और भी है। कभी-कभी हम मूल सामग्री को पढ़ते समय विस्तार देने वाले शब्दों को हटा देते हैं और निरर्थक शब्दों को छोड़ देते हैं। इसे समझने के लिए हम एक अनुच्छेद पढ़ते हैं। भारत का काव्यरूपी आकाश मंडल अगणित प्रभावपूर्ण जुगनुओं से दैदीप्यमान है, पर तुलसीदास का तेज, उज्ज्वलता और चमत्कार से परिपूर्ण उनकी प्रदीप्त कांति और कीर्ति बढ़ चढ़कर है। वे इस आकाश मंडल के असंख्य तारों के बीच मध्याह्नकालीन प्रचंड मार्तंड के समान प्रकाशमान हैं। किसी ने कहा भी है कि तुलसीदास हमारे लिए ही नहीं, हमारी आगामी संतानों के लिए भी एक अनुकरणीय और अनुपम आदर्श हैं। जो स्थान अंग्रेजी साहित्य में शेक्सपियर का है, उससे कहीं ऊंचा स्थान हम हिंदी साहित्य में तुलसीदास को देते हैं। क्यों न दें? ये कोरे कवि नहीं थे, वरन ये थे एक अद्वितीय चरित्र वाले कवि सम्राट, परमोच्च श्रेणी के महात्मा, राम के अनन्य भक्त, धर्म और नीति के पथ प्रदर्शक, दार्शनिक गंभीर तत्वों को सरल, सरस शब्दावली में समझाने वाले उपदेशक एवं भविष्य के गर्भ में निहित घटनाओं को बतलाने वाले महात्मा।
इस अनुच्छेद के कुल शब्द एक हैं। इस अनुच्छेद में लेखक ने कवि तुलसीदास के व्यक्तित्व पर प्रकाश डाला है। इस भाव को स्पष्ट करते हुए लेखक ने कहा है कि वे इस आकाशमंडल के असंख्य तारों के बीच मध्याह्नकालीन प्रचंड मार्तंड के समान प्रकाशमान हैं। उन्होंने उदाहरण दिया है कि जो स्थान अंग्रेज़ी साहित्य में शेक्सपियर का है, उससे अधिक कहीं ऊँचा स्थान हम हिंदी साहित्य में तुलसीदास को देते हैं। वे इस आकाश मंडल के असंख्य चमकीले तारों के बीच मध्याह्नकालीन प्रचंड मार्तंड के समान प्रकाशमान हैं। यह कहकर पहले वाक्य में उसने अपनी बात की व्याख्या की है। अगले वाक्य में इन्होंने शेक्सपियर का उदाहरण देकर अपनी बात को स्पष्ट किया है। आगे इस अनुच्छेद में लेखक ने उच्च प्रदर्शक कहकर अपने भाव को दोहराया है और भाव को प्रभावी बनाने के लिए लेखक ने दूसरी पंक्ति में बढ़ चढ़ कर होना मुहावरे का प्रयोग किया है। इसमें आप देख सकते हैं कि लेखक ने बहुत सारे विशेषणों का प्रयोग किया है और इस प्रकार से उन्होंने अपने भाव की व्याख्या की है और तुलसीदास की प्रशंसा की है। बहुत अधिक जैसे उन्होंने विशेषणों का प्रयोग किया है और कहा है कि क्यों न दें, ये वाक्य लेखक की रचनात्मकता शैली का उदाहरण है। तो शिक्षार्थियों, आप समझ ही गए होंगे कि इस अनुच्छेद का मूल भाव है कवि तुलसीदास का प्रभावशाली व्यक्तित्व। कवि तुलसीदास के व्यक्तित्व की विशेषताएँ जैसे पथ प्रदर्शक, दार्शनिक, राम के अनन्य भक्त आदि, इन सब विशेषताओं में आपने देखा कि मूल भाव को स्पष्ट करने के लिए लेखक ने कहाँ व्याख्या की है, कहाँ उदाहरण दिया है और कहाँ अपने भाव को दोहराया है। हम यह भी जान गए हैं कि अपनी बात को प्रभावशाली बनाने के लिए लेखक ने किस प्रकार से मुहावरों का, अलंकारों का और प्रसिद्ध कथनों का प्रयोग किया है और एक विशेष शैली का प्रयोग करते हुए अपनी बात को बहुत ही प्रभावशाली बनाया है। इसके बाद मूल भाव पर ध्यान केंद्रित कर हम भाव को स्पष्ट करने और प्रभावी बनाने के लिए प्रयुक्त तत्वों को हटाकर विवरणात्मक अन्य पुरुष शैली में हम सार लिखना प्रारंभ करते हैं। आपको स्पष्ट कर दूँ, विवरणात्मक अर्थात हमें सार में केवल विवरण देना चाहिए। हमें संवाद या संबोधन आदि शैलियों के स्थान पर अन्य पुरुष शैली में सार लिखना चाहिए। तो इससे पहले हमने जिन चरणों के बारे में चर्चा की, उनसे गुजरते हुए हम इस अनुच्छेद का सार इस प्रकार लिख सकते हैं। विश्व साहित्य में शेक्सपियर के समान तुलसीदास का महत्वपूर्ण स्थान है। महाकवि तुलसीदास ने हिंदी काव्य में अनुपम रचनाएँ दी। वे कवि होने के साथ साथ चरित्रवान, अनन्य राम भक्त, महात्मा, दार्शनिक, धर्म और नीति के पथ प्रदर्शक, गंभीर बातों को सरल भाषा में समझाने वाले उपदेशक और भविष्य दृष्टा थे।
तो आपने देखा कि इस अनुच्छेद का जो हमने सार लिखा, इसके कुल शब्द लगभग 134 शब्दों की जो हमारी मूल सामग्री थी, उसका एक तिहाई अर्थात 48 शब्दों का ये सार हमारा बना। तो शिक्षार्थियों, आपने देखा कि मूल अनुच्छेद में 134 शब्द थे और सार हमने 48 शब्दों में लिखा। सार लिख लेने के बाद हमें एक बार उसे पढ़कर भी देख लेना चाहिए कि उसमें कोई मुख्य बात आने से तो नहीं रह गई है और अनावश्यक बात तो शामिल नहीं हो गई है, और हमें अपनी भाषा शैली भी दुरुस्त कर लेनी चाहिए। अब हम बात करते हैं शीर्षक के चयन की। निश्चित अनुच्छेद का शीर्षक छांटना भी एक कला है। शीर्षक सदैव सामग्री पर आधारित और उसके केंद्रीय भाव पर आधारित होना चाहिए। सार लिखने से पहले हमें यदि शीर्षक स्पष्ट हो जाए तो विचारों को सार रूप में कागज़ पर उतारने में हमें बहुत सुविधा मिलती है। शीर्षक चुनने के लिए आप अवतरण को, अनुच्छेद को दो तीन बार पढ़िए और उसके केंद्रीय भाव पर विचार कीजिए। कभी-कभी यह केंद्रीय भाव अवतरण के शुरू में ही मिल जाता है, परंतु हमेशा ऐसा नहीं होता। कभी-कभी यह अवतरण के मध्य में या अंत में भी हो सकता है। हम बात करते हैं कि हमारे सार का शीर्षक कैसा हो। शिक्षार्थियों, शीर्षक सदैव आकर्षक और रुचिकर होना चाहिए, साथ ही उपयुक्त भी हो, जिसमें संपूर्ण सामग्री का तथ्य या आशय स्पष्ट होता हो। एक बार शीर्षक पढ़कर पाठक यह अंदाज़ा लगा ले कि अनुच्छेद में क्या होगा। साथ ही शीर्षक में इतना अधिक आकर्षण हो कि वह पाठक को सामग्री पढ़ने पर मजबूर कर दे। एक ही अनुच्छेद के एक या उससे अधिक शीर्षक भी हो सकते हैं। प्राय शीर्षक एक शब्द या एक पदबंध का ही होता है। कभी कोई सूक्ति या वाक्य भी उपयुक्त शीर्षक हो सकता है। अनुच्छेद समझकर कई बार पढ़ लेने के बाद जो ज़्यादा आपके मन को जचे वही उपयुक्त शीर्षक होता है, उसी को स्वीकार कर लेना चाहिए। किसी सार का शीर्षक उपयुक्त पाकर ही पाठक सार पढ़ने की आवश्यकता का अनुभव करता है। तो शीर्षक बहुत सोच विचार कर ही चुनना चाहिए और इसी से आपकी बुद्धि की भी परख होती है। उदाहरण के लिए जिस अनुच्छेद के बारे में हमने अभी चर्चा की, इसका केंद्रीय भाव या मूल भाव है कवि तुलसीदास का प्रभावशाली व्यक्तित्व। अतः शीर्षक घूम फिरकर इसी से संबंधित होगा। यह शीर्षक कवि तुलसीदास हो सकता है, प्रभावी कवि तुलसी, तुलसी का हिंदी साहित्य में स्थान, हिंदी साहित्य का सितारा तुलसी या रचनाकार तुलसी आदि कोई भी शीर्षक चुना जा सकता है। जो भी शीर्षक आपको उपयुक्त लगे उसे आप चुन सकते हैं। सार तथा सारांश दोनों प्रकार के लेखन में शीर्षक का बहुत महत्व होता है।
शिक्षार्थियों, आप ध्यान दें कि प्राय शीर्षक एक शब्द या एक पदबंध का ही होता है। कभी कोई सूक्ति या वाक्य भी उपयुक्त शीर्षक हो सकता है। अनुच्छेद समझकर कई बार पढ़ लेने के बाद जो ज़्यादा आपके मन को जचे, वही उपयुक्त शीर्षक होता है, उसी को स्वीकार कर लेना चाहिए। किसी सार का शीर्षक उपयुक्त पाकर ही परीक्षक सार पढ़ने की आवश्यकता का अनुभव करता है। अतः शीर्षक बहुत सोच विचार कर ही चुनना चाहिए। इसी से आपकी बुद्धि की परख होती है। सार संक्षेपण तथा सारांश दोनों प्रकार के लेखन में शीर्षक का बहुत महत्व है। अब हम बात करते हैं सार लेखन के समय ध्यान रखने योग्य बातों की। एक, दो या अधिक बार पढ़कर मूल सामग्री को समझना बहुत आवश्यक है। सामग्री में आई व्याख्याओं को, उदाहरणों को और भावों के दोहराव को रेखांकित करना बहुत ज़रूरी है। मूल भाव को हमें अलग कागज़ पर लिख लेना चाहिए। मूल भाव और उससे संबंधित भावों के आधार पर विवरणात्मक अन्य पुरुष शैली में मूल सामग्री से लगभग एक तिहाई आकार में सार या संक्षेपण लिखा जाना चाहिए। शिक्षार्थियों, मैं आशा करती हूँ कि आपको इस कार्यक्रम से सार लिखने में मदद मिलेगी। नमस्कार। नमस्कार शिक्षार्थियों, इस कार्यक्रम में आपका स्वागत है। सार लेखन के बारे में हमने अपने पिछले कार्यक्रम में चर्चा की थी कि अच्छा सार कैसा होना चाहिए और किस प्रकार से किसी सामग्री का सार लिखा जाता है। इसी क्रम में हम आज बात करेंगे कि कार्यालय में सार लेखन का कार्य कैसे होता है। तो इस कार्यक्रम के जो हमारे उद्देश्य रहेंगे उन पे बात करते हैं। हमारे उद्देश्य हैं कार्यालयी कामकाज में सार लेखन का आवश्यकता अनुसार उपयोग कर सकेंगे, कार्यालयी पत्रों, टिप्पणियों और रिपोर्टों का सार लेखन कर सकेंगे। शिक्षार्थियों, कार्यालयों में पत्रों, टिप्पणियों और रिपोर्टों का सार तैयार किया जाता है। ऐसा करने में बहुत सावधानी की ज़रूरत होती है। पहले पत्र या टिप्पण को ध्यान से पढ़ना चाहिए। यदि एक बार पढ़ने से बात स्पष्ट न हो तो उसे दो बार, तीन बार पढ़ना चाहिए, क्योंकि यदि पत्र में दी गई बातें ठीक तरह से समझ में न आए तो सार करने में गलती हो सकती है। पत्रों में सरकारी नियमों, आदेशों या पूर्व पत्रों का उल्लेख रहता है, इसलिए यह बहुत ज़रूरी है कि उनका सार बनाने से पहले उस सामग्री को ठीक से देख लिया जाए और समझ लिया जाए, तभी सार ठीक और उपयोगी बन सकता है।
यह तो आप जानते ही हैं कि फ़ाइल के दो भाग होते हैं, पत्राचार भाग और टिप्पणी भाग। पत्राचार भाग में मामले से संबंधित पत्र रखे जाते हैं और टिप्पण भाग में मामले से संबंधित टिप्पणियाँ होती हैं। ये टिप्पणियाँ ऐसे लिखी जाती हैं कि इनमें पूर्व टिप्पणियों का सार हो, जिन्हें पढ़े बिना आगे टिप्पण लिखा जा सके। यह भी आप जानते हैं कि कार्यालय का हर मामला टिप्पणियों की मदद से निपटाया जाता है, इसलिए टिप्पण लेखन में बहुत सावधानी अपेक्षित होती है। अगर टिप्पण लेखन में छोटी सी गलती हो जाए तो कार्रवाई की पूरी दिशा बदल जाती है। आइए सबसे पहले बात करते हैं रिपोर्ट के सार लेखन पर। किसी घटना, स्थिति या अवसर विशेष के विवरण को रिपोर्ट कहते हैं। रिपोर्ट में हर बात विस्तार से लिखी जाती है, इसलिए उसका सार अलग ढंग से बनाया जाता है। आप यह तो जानते ही हैं कि हर संस्था अपने कार्य का विवरण देने के लिए साप्ताहिक, मासिक, अर्धवार्षिक या छमाही या वार्षिक रिपोर्ट प्रकाशित करती है। इनमें संस्था के उत्पादन, लागत, आय व्यय, उनकी गतिविधियों आदि के बारे में आंकड़े होते हैं और विवरण होते हैं। इन रिपोर्टों में संस्था द्वारा किए गए कार्यों के विवरण के साथ-साथ उसके भावी कार्यक्रमों की रूपरेखा भी होती है। इन नेमी रिपोर्टों के साथ विशिष्ट अवसरों की विशेष रिपोर्टें भी प्रकाशित की जाती हैं, जैसे शताब्दी रिपोर्ट, रजत जयंती रिपोर्ट। इसके अलावा संस्थाओं की प्रगति का जायजा लेने के लिए कभी-कभी विशेष समितियों या आयोगों का गठन किया जाता है। ये समितियां या आयोग अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करते हैं, जिनमें संस्था के कार्यों और उनकी प्रगति का विवरण रहता है, इसलिए उनका सार तैयार करना आवश्यक होता है। जैसा कि हमने पहले भी चर्चा की कि सार का आकार जो है वह मूल का लगभग एक तिहाई होता है। यही बात रिपोर्ट के बारे में भी लागू होती है। रिपोर्ट की विषय वस्तु और समय की अवधि लंबी होने के कारण उसका आकार बड़ा हो जाता है। ऐसी स्थिति में रिपोर्ट का सार बनाने में और भी सावधानी ज़रूरी हो जाती है। रिपोर्ट में अनेक विषयों से संबंधित आंकड़े विस्तार से दिए जाते हैं। सार में उनका उल्लेख संक्षेप में होना चाहिए और रिपोर्ट के जो सार संक्षेपण में अच्छे सार के सभी गुण होने चाहिए और संक्षिप्तता तो इस सार लेखन का प्राण है। आइए अब हम एक उदाहरण के रूप में वैज्ञानिक और तकनीकी शब्दावली आयोग के रजत जयंती समारोह के अवसर पर प्रकाशित रिपोर्ट के स्थापना, उद्देश्य और कार्य से संबंधित अंश का सार तैयार करते हैं। रिपोर्ट का आकार चूंकि बड़ा होता है, इसलिए समय के अभाव को देखते हुए इसकी सामग्री के एक भाग का सार हम यहाँ इस कार्यक्रम में तैयार करते हैं।
रिपोर्ट कुछ इस प्रकार से है, जिसका सार हमें तैयार करना है। हिंदी तथा अन्य भारतीय भाषाओं के लिए समान पारिभाषिक शब्दावली का विकास करने के उद्देश्य से शिक्षा मंत्रालय ने 1950 में भाषा शास्त्रियों और वैज्ञानिकों की एक पारिभाषिक शब्दावली बोर्ड की नियुक्ति की थी, जिसके मार्गदर्शन में उन्नीस सौ बावन से शिक्षा मंत्रालय के हिंदी अनुभाग में शब्दावली निर्माण का कार्य आरंभ हुआ। हिंदी अनुभाग ने उन्नीस सौ तिरपन में पाँच विषयों की अंतिम शब्द सूचियाँ प्रकाशित की। काम की बढ़ती हुई मात्रा और विविधता को देखते हुए कुछ समय बाद हिंदी अनुभाग का विस्तार करके हिंदी प्रभाग की स्थापना की गई। हिंदी प्रभाग ने उन्नीस सौ उनसठ तक शिक्षा के क्षेत्र में सभी प्रमुख विषयों में उच्चतर माध्यमिक और कहीं-कहीं स्नातक स्तर की शब्दावलियाँ तैयार कर ली। इन शब्दावलियों को अंतिम सूचियों के रूप में प्रकाशित किया गया और उन पर संबद्ध विषयों के विद्वान तथा संस्थाओं के सुझाव आमंत्रित किए गए। बाद में प्राप्त सुझावों पर विचार करके संशोधित सूचियाँ प्रकाशित की गईं। राजभाषा आयोग की सिफारिश के अनुसरण में राष्ट्रपति द्वारा अप्रैल 1960 में जारी किए गए आदेश से हिंदी के काम में तेज़ी लाने के लिए केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना की गई और शब्दावली निर्माण का कार्य हिंदी प्रभाग के बजाय केंद्रीय हिंदी निदेशालय में होने लगा। निदेशालय ने तब तक प्रकाशित विभिन्न विषयों की शब्द सूचियों को समेकित करके एक लाख शब्दों का पारिभाषिक शब्द संग्रह सन उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित किया। यह शब्द संग्रह शिक्षा मंत्रालय द्वारा नियुक्त विविध विषयों के विशेषज्ञ समितियों द्वारा अपने अपने विषय में संदर्भ में स्थिर किए गए पर्यायों का वृहत संग्रह अवश्य था, पर इसमें संकलित शब्दावली में व्यापक समन्वय शेष रह गया था। फिर भी उस समय शिक्षा के क्षेत्र में हिंदी का प्रयोग बढ़ाने पर बल दिया जा रहा था। अतः इस शब्द संग्रह ने एक सामयिक आवश्यकता की पूर्ति की और सभी विद्वानों, हिंदी प्रेमियों और प्रशासनिक क्षेत्रों आदि ने इसका हार्दिक स्वागत किया। रिपोर्ट के उपयुक्त अंश को दो बार ध्यानपूर्वक पढ़कर हम इसकी प्रमुख बातों को इस प्रकार लिख सकते हैं। 1950 में शिक्षा मंत्रालय ने एक पारिभाषिक शब्दावली बोर्ड बनाया। उन्नीस सौ में शिक्षा मंत्रालय के हिंदी अनुभाग में शब्दावली निर्माण का कार्य प्रारंभ हुआ। उन्नीस सौ तिरपन में पाँच विषयों की अंतिम सूचियाँ प्रकाशित हुईं। उन्नीस सौ उनसठ तक सभी विषयों की उच्चतर माध्यमिक स्तर की और कुछ विषयों की स्नातक स्तर की शब्दावलियाँ बन गईं। राजभाषा आयोग की सिफारिश पर अप्रैल 1960 में केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना हुई और उन्नीस सौ बासठ में केंद्रीय हिंदी निदेशालय द्वारा पारिभाषिक शब्द संग्रह का प्रकाशन किया गया। जिन मुख्य बातों पर हमने अभी चर्चा की, उसे हम सरल, सुबोध और स्पष्ट भावों में क्रमबद्ध रूप से लिखकर इस प्रकार इसका सार तैयार कर सकते हैं। हिंदी तथा दूसरी भारतीय भाषाओं के लिए एक सी पारिभाषिक शब्दावली बनाने के लिए शिक्षा मंत्रालय ने 1950 में विद्वानों का एक पारिभाषिक शब्दावली बोर्ड बनाया। बोर्ड की देखरेख में उन्नीस सौ बावन से शिक्षा मंत्रालय के हिंदी अनुभाग ने शब्दावली बनाने का काम शुरू किया और उन्नीस सौ तिरपन में पाँच विषयों की अंतिम शब्द सूचियाँ प्रकाशित की गईं। काम बढ़ जाने से हिंदी अनुभाग को प्रभाग बना दिया गया। इसने उन्नीस सौ उनसठ तक सभी विषयों की उच्चतर माध्यमिक स्तर की और कुछ विषयों के स्नातक स्तर की शब्दावलियाँ बना ली। राजभाषा आयोग की सिफारिश पर राष्ट्रपति के आदेश से अप्रैल 1960 में केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना की गई। निदेशालय ने विभिन्न विषयों की शब्द सूचियों को समेकित करके उन्नीस सौ बासठ में लगभग एक लाख शब्दों का एक पारिभाषिक शब्द संग्रह प्रकाशित किया। तो शिक्षार्थियों, सार लिखते समय जिन मुख्य बातों का हमें ध्यान रखना है उन पे चर्चा करते हैं। पहला है, आवश्यक होने पर मूल भाव के आधार पर सार संक्षेपण का शीर्षक लिखना। अगला महत्वपूर्ण बिंदु है जिस पर हमें ध्यान देना है, लिखित सार को एक बार पढ़ना और देखना कि कहीं उसमें कोई मुख्य बात आने से रह तो नहीं गई है। एक अन्य बात का हमें और ध्यान रखना होगा कि आवश्यक होने पर सार का संपादन करना। संपादन करने का अर्थ है कि सार में कोई मुख्य बात आने से रह गई है तो उसे जोड़ना। यदि उसमें कोई दोहराव है, किसी तथ्य को दोहराया गया है तो उसे हटाना और भाषा शैली को उपयुक्त और चुस्त बनाना। शिक्षार्थियों, हमारी मूल सामग्री आपकी स्क्रीन पर है। हम पहले इस सामग्री को पढ़ते हैं और फिर देखते हैं कि इसका सार हमें कैसे करना है। यह अनुच्छेद इस प्रकार है।
पुस्तक ज्ञान का भंडार होती है। इससे हमें जो लाभ मिलते हैं, वे अन्य किसी वस्तु से नहीं मिलते। इसमें समाज पर प्रभाव डालने की अद्भुत क्षमता होती है। वास्तव में यह एकमात्र सहज और सुलभ आधार है, जिससे कोई भी व्यक्ति अत्यधिक ज्ञान प्राप्त कर सकता है। पुस्तक में एक ऐसी शक्ति है कि वह सारे देश की जनता में जागृति का मंत्र फूंक दे, संत्रस्त मानवता में अपूर्व साहस और बल का संचार कर दे। हमारे सामने कई उदाहरण हैं। रूसो की पुस्तक फ्रांस की राज्य क्रांति का कारण बनी। महात्मा गांधी की वाणी और पुस्तकों ने समस्त भारत में अंग्रेज़ों के विरुद्ध डटकर खड़ा होने का संदेश दिया। लेनिन की पुस्तक क्रांतिकाल में रूस का मार्गदर्शक बनी। इस तरह हम देखते हैं कि वह पल भर में राज सिंहासन को पलट देती है। मनुष्य का शरीर नाशवान है, पर उसने जो भी पुस्तक लिखी हो, उसके कारण वह उसके नाम को अमर बना देती है। हम आज भी वाल्मीकि, तुलसी और सूर आदि का नाम बड़ी श्रद्धा के साथ लेते हैं। पुस्तक अकेलेपन का साथी भी है। यह अकेलेपन में फालतू बातों को भुलाई रखती है। हम इसकी दुनिया में खो जाते हैं। इसके अतिरिक्त यह मनोरंजन का भी श्रेष्ठ साधन है। इस मूल सामग्री के कुल शब्द 205 हैं। शिक्षार्थियों, आपने मूल सामग्री को सुना। इसमें आपने देखा कि मूल भाव को स्पष्ट करने वाले उदाहरण भी हैं, लेकिन जैसा हमने पहले भी चर्चा की कि इन उदाहरणों की सार लेखन में कोई महत्ता नहीं है, कोई महत्व नहीं है। और इन सब जो भी नाम दिए गए हैं विभिन्न लेखकों के, उनके नामों को छोड़कर हम इस भाव को, इस अनुच्छेद के भाव को संक्षिप्त रूप में प्रस्तुत करेंगे। आपने शिक्षार्थियों देखा कि सामग्री में हम सर्वनाम का बहुत बार प्रयोग हुआ। इसे सार लेखन में शामिल नहीं किया जाएगा और यदि आवश्यकता पड़ी तो इसे अन्य पुरुष सर्वनाम के रूप में बदला जाएगा। और जो शेष अंश है उसको हम अपने शब्दों में लिखेंगे और उसके बाद इसका शीर्षक देंगे। तो शिक्षार्थियों, इन बातों का ध्यान रखकर मूल सामग्री के मुख्य बिंदु हमारे इस प्रकार हो सकते हैं। मानव समाज में पुस्तक की उपयोगिता, पराधीन व्यक्ति के लिए यह शक्ति, साहस और प्रेरणा का स्रोत, समाज परिवर्तन और राज्य क्रांति लाने के गुणों से परिपूर्ण लेखक को अमर और श्रद्धा पात्र बनाना, अकेलेपन का साथी और मनोरंजन का साधन होना।
तो इन बिंदुओं के आधार पर हम मूल सामग्री का सार इस प्रकार लिख सकते हैं। मानव समाज में पुस्तक से सर्वाधिक लाभ है। यह ज्ञान प्राप्ति का सर्वश्रेष्ठ साधन है। यह पराधीन व्यक्ति के लिए अपार शक्ति, साहस और प्रेरणा का स्रोत है। इसके भीतर समाज में परिवर्तन और देश में राज्य क्रांति लाने का अलौकिक गुण भी है। पुस्तक लेखक को अमरत्व प्रदान करती है और समाज में उसे श्रद्धा का पात्र भी बनाती है। यह एकांत में मित्र होने के साथ-साथ मनोरंजन का साधन भी है। इस सार के कुल शब्द जो हैं वे हैं बहत्तर और इसको हमने शीर्षक दिया है पुस्तक की महत्ता। शिक्षार्थियों, हमने बात की कि हम विभिन्न प्रकार की सामग्री का सार किस प्रकार से लिख सकते हैं और सार लेखन और इससे संबंधित विभिन्न पक्षों पर हमने चर्चा की। तो इस कार्यक्रम के अंत में हम संक्षेप में दोहरा लेते हैं कि आज इस कार्यक्रम में हमने क्या सीखा। तो आज हमने सीखा कि सार लेखन में कार्यालयी कार्यों को निपटाने में सुगमता होती है और साथ ही समय और शक्ति की भी बचत होती है। सार लेखन से कार्यालय की लेखन सामग्री के खर्च में भी किफ़ायत होती है। सहायकों के बीच कार्य के हस्तांतरण में भी सार लेखन से मदद मिलती है। सार लेखन से उच्च अधिकारियों का समय बचता है और वे अधिक काम निपटा लेते हैं। रिपोर्ट आकार में प्राय बड़ी होती है, इसलिए रिपोर्ट का सारांश देना आवश्यक होता है। रिपोर्ट का सार बनाते समय सार के अन्य गुणों के साथ-साथ संक्षिप्तता की ओर अधिक ध्यान देना चाहिए। रिपोर्ट की मुख्य बातों के प्रति सजग रहना चाहिए। साथ ही हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि अनावश्यक बातें सार में न आएं और सभी मुख्य बातों का इसमें समावेश भी हो। रिपोर्ट के सार की सहायता से रिपोर्ट की मुख्य मुख्य बातों का ध्यान रखना सरल होता है। आज हमने सीखा कि मूल सामग्री में से विस्तार देने वाली बातों जैसे उदाहरण, उद्धरण, अलंकार आदि को हटाकर मूल सामग्री का सार लिखा जा सकता है। कार्यालयी कामकाज को जल्दी और ठीक ढंग से निपटाने के लिए पत्रों तथा टिप्पणियों का सार बनाया जाता है। सार की सहायता से एक अधिकारी कई सहायकों का काम सीमित समय में देख लेता है। संक्षेपण या सार लेखन के लिए मूल सामग्री के मूल भाव को समझना आवश्यक होता है।
सार संक्षेपण की उपयोगिता इस बात पर निर्भर होती है कि वह कितनी सावधानी से बनाया गया है। अतः कार्यालयी सार बनाने में पर्याप्त सावधानियाँ अपेक्षित होती हैं। मूल पत्र या टिप्पणी को गहराई से पढ़ने के बाद ही सार तैयार किया जाना चाहिए। सार बनाते समय इस बात पर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए कि मूल पत्र की कोई बात संक्षिप्तता के फेर में छूट न जाए। सार मूल सामग्री का लगभग एक तिहाई होता है। अच्छा सार वही होता है जिसमें पूर्णता, संक्षिप्तता, स्पष्टता, संबद्धता, प्रभावोत्पादकता के गुण विद्यमान हों। अतः कार्यालयी पत्रों का सार बनाते समय हमें इस बात के प्रति सजग रहना चाहिए कि हमारा सार पूर्ण, संक्षिप्त, स्पष्ट, क्रमबद्ध और प्रभावपूर्ण हो। तो शिक्षार्थियों, इस कार्यक्रम में आज हमने चर्चा की कि हम कार्यालयी कामकाज में सार की मदद से किस प्रकार अपने कार्य को और सुगमता और सुविधा से कर सकते हैं। मैं आशा करती हूँ इस कार्यक्रम से आपको सार लिखने में सहायता मिलेगी। नमस्कार।